हे गाइस, आज इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे margin property के बारे में। अब गाइस margin property जो होती है ना, ये किसी भी एलिमेंट के अराउंड स्पेस को क्रिएट करने के लिए होती है। अगर हमने कोई एलिमेंट बनाया है, अगर कोई हमने डिस्प्ले कराया है वेब ब्राउजर में, राइट, तो उसके अराउंड अगर हमें स्पेस देना है तो वो हम मार्जिन का यूज़ करके देते हैं। अब देखिए मार्जिन में कई सारी प्रॉपर्टीज होती है, जैसे कि margin top, right, bottom, left, margin right. तो ये जो सारी प्रॉपर्टीज़ हैं इनको वन बाय वन करके हम देखते हैं कि इनका क्या यूज़ होता है और कैसे यूज़ करते हैं, राइट। तो अभी क्या करते हैं, यहाँ पे जो एच टी एम एल की फाइल है इसमें चलते हैं और यहाँ पे सबसे पहले एक बॉक्स क्रिएट कर लेते हैं। बॉक्स मतलब एक डिव ले लेते हैं, उस पर क्लास बॉक्स दे दी और एक क्लास और ले लेते हैं बॉक्स वन, ठीक है। तो ये हमने दो क्लासेज ले ली, एक बॉक्स एक बॉक्स वन, एक डिव और क्रिएट कर लेते हैं। तो यहाँ पे दो डिव हो गए, एक बॉक्स कॉमन क्लास हो गई और दूसरे में यहाँ पे दो क्लासेज हैं, तो एक में बॉक्स वन एक बॉक्स टू, ओके। अब देखो अब क्या करते हैं, यहाँ पे चलते हैं स्टाइल में और यहाँ पे जो बॉक्स है हमारा, राइट, इसको थोड़ा स्टाइल करते हैं। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, बैकग्राउंड कलर इसको दे देते हैं सबसे पहले, इसको ब्राउन कर दिया, ओके। और इसमें हम क्या करते हैं, यहाँ पे हम विड्थ दे देते हैं, विड्थ, और यहाँ पे 200 पिक्सल और हाइट भी यहाँ पे क्या कर देते हैं, 200 पिक्सल कर देते हैं, ओके, बहुत बढ़िया। अब यहाँ पे चलते हैं, रिफ्रेश करेंगे तो ये देखो दो बॉक्सेस यहाँ पे आ चुके हैं, फाइन। अब क्या करते हैं, अब जो हमारी margin property है, राइट, उसको समझते हैं। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो पहला बॉक्स है, ठीक है, इसको देखते हैं, बॉक्स वन को। अब देखिए यहाँ पे अगर देख रहे हो आप तो यहाँ पे एक ही बॉक्स लग रहा है, जबकि मैंने दो बॉक्सेस बनाए हैं, ठीक है। क्यों लग रहा है, क्योंकि यहाँ पे स्पेस नहीं है। अगर मैं यहाँ पे राइट क्लिक करूँ और इंस्पेक्ट करके आपको दिखाऊँ तो ये दो बॉक्सेस हैं, ठीक है, जैसा कि आप लोगों ने एच टी एम एल में भी देखा है। ये देखो बॉक्स वन हो गया, ठीक, टॉप में, और ये बॉक्स टू हो गया, लेकिन यहाँ पे स्पेस नहीं है इसके अंदर, ठीक है। तो वो स्पेस हमें अगर क्रिएट करना है तो हमें मार्जिन का यूज़ करना पड़ेगा, राइट। तो अभी देखते हैं, तो इसके लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पे चलते हैं और ये जो बॉक्स वन है, ठीक है, इस पे हम अप्लाई करते हैं। तो यहाँ पे लिखते हैं मार्जिन, ओके, margin-top. तो पहली जो प्रॉपर्टी है वो है margin-top, margin-top. और अब margin-top में कोई भी वैल्यू, मार्जिन लिखेंगे डैश टॉप और कॉलम करके यहाँ पे वैल्यू देते हैं। मान लीजिए मैंने 50 पिक्सल यहाँ पे दे दिया। अब ये जो बॉक्स वन है, फर्स्ट वाला बॉक्स, इसके टॉप से, टॉप से 50 पिक्सल का स्पेस आ जाएगा। अब यहाँ पे देखो बाय डिफॉल्ट जो स्पेस आपको दिख रहा है ना, ये ब्राउजर का बाय डिफॉल्ट मार्जिन है। अगर यहाँ पे देखोगे, ये देखो, देख रहे हो यहाँ पे ये 8 पिक्सल का ये बाय डिफॉल्ट मार्जिन होता है, ठीक, ब्राउजर का, ठीक है। तो उससे नहीं मतलब है। अब इससे ज़्यादा देखो 8 पिक्सल से अगर ज़्यादा आएगा तो वो हमारा हो जाएगा margin-top. तो मैंने यहाँ पे margin-top 50 पिक्सल दे रखा है, राइट। और अब यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं तो ये देखो टॉप से यहाँ पे टॉप से फर्स्ट वाला ब्लॉक था वो स्पेस ऐड कर दिया इसने। अब यहाँ पे अगर देखोगे, जैसे यहाँ पे क्लिक करते हैं ये फर्स्ट वाले ब्लॉक पे, तो ये देखो इस बॉक्स में देखो यहाँ पे टॉप में मार्जिन 50 पिक्सल ऐड हो चुकी है, ठीक है, ये हो गया। अब नेक्स्ट प्रॉपर्टी है मार्जिन, margin right, ठीक है, margin-right. अब margin-right अगर हम यहाँ पे दें तो यहाँ पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्यों? क्योंकि ऑलरेडी इतना सारा स्पेस है उसके राइट में, ठीक है, तो हमें यहाँ पे चेंजेस कुछ नहीं दिखेंगे। लेकिन यहाँ पे देखो, यहाँ पे जब तक मार्जिन नहीं है तब देखो इस साइड में कोई भी मार्जिन यहाँ पे भी नहीं दिख रही है, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पे दे देते हैं 100 पिक्सल मार्जिन, ठीक, यहाँ पे 100 पिक्सल हमने दे दी। अब यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं, अब जैसे रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं आए हैं, लेकिन यहाँ पे देखो, यहाँ पे देख रहे हो, ये देखो राइट में यहाँ पे 100 पिक्सल आ चुका है। ये मार्जिन, ये वाली जो ग्रे, ग्रे कलर की, ब्राउन कलर की ये पट्टी है, राइट, इस पे हमारी मार्जिन की है। तो यहाँ पे देखो 100 पिक्सल इधर आ गया और टॉप से 50 पिक्सल, राइट। तो आई होप आप समझ में गए, गए होंगे कि ये किस तरीके से काम कर रही है। अब नेक्स्ट प्रॉपर्टी है यहाँ पे मार्जिन, margin-bottom, ठीक है। margin-bottom देते हैं तो ये जो फर्स्ट वाला ब्लॉक है उसके बॉटम में ऐड करेगा स्पेस। तो यहाँ पे मैंने 50 पिक्सल का दे दिया, तो ये मेरा 50 पिक्सल स्पेस हो गया। अब यहाँ पे करते हैं इसको रिफ्रेश, तो अब देखो ये बॉटम में यहाँ पे 50 पिक्सल इसने ऐड कर दिया, ठीक है। अगर यहाँ पे देखोगे तो ये देखो बॉटम में 50 पिक्सल आ गया। अब इसके अगर राइट लेफ्ट में हमें ऐड करना है तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिखते हैं margin-left, ठीक है, margin-left कर दिया। और अब यहाँ पे हम देते हैं मार्जिन 50 पिक्सल, राइट, 50 पिक्सल दे दिया। अब ये लेफ्ट से यहाँ पे ऐड कर देगा, यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं तो ये देखो लेफ्ट से आ गया। और यहाँ पे देखोगे, देखो टॉप से 50, राइट से 100, बॉटम से 50 और लेफ्ट से 50, राइट। तो इस तरीके से अगर हमें किसी भी एलिमेंट में, किसी भी एलिमेंट में अगर हमें स्पेस ऐड करना है उसके अराउंड, तो हम यहाँ पे मार्जिन का यूज कर सकते हैं। अब एक चीज़ और यहाँ पे देखने वाली है कि यहाँ पे जब भी मार्जिन ऐड कर रहे हैं ना, अगर हमें अलग-अलग मार्जिन ऐड करना है चारों तरफ, तब हम यहाँ पे इन प्रॉपर्टीज़ का यूज कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर मान लो हमें चारों तरफ कुछ सेम प्रॉपर्टीज़ यूज करना है, राइट, या फिर, या फिर चारों तरफ हम डिफरेंट डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ यूज करना चाहते हैं, लेकिन यहाँ पे इतनी सारी चार प्रॉपर्टीज़ हमें लिखनी पड़ रही हैं, तो क्या कोई इसका शॉर्टकट? बिल्कुल है, तो उसको देखते हैं। तो यहाँ पे क्या करते हैं, यहाँ पे लिखते हैं मार्जिन, मार्जिन लिखेंगे। अब देखो इसमें चार वैल्यू देते हैं हम, ठीक है। पहली वैल्यू जो होती है वो टॉप की होती है, तो मैंने यहाँ पे 50 पिक्सल जैसे दे दिया, जो टॉप की ये वैल्यू थी, ठीक है। स्पेस देंगे और स्पेस के बाद यहाँ पे मान लीजिए जो सेकंड वैल्यू आती है वो राइट की आती है, तो यहाँ पे 100 पिक्सल राइट मैंने दे दिया, ठीक है, ये वाली वैल्यू दे दी। इसके बाद यहाँ पे बॉटम 50 पिक्सल आता है बॉटम, तो स्पेस देके 50 पिक्सल बॉटम कर दिया, राइट। फिर स्पेस देके जो लेफ्ट की वैल्यू आती है 50 पिक्सल, राइट, वो दे दी हमने, ठीक, ये हमने दे दिया। अब इसको हम कमेंट कर देते हैं, ये जो हमारी चारों प्रॉपर्टीज थी, ठीक है। और अब यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं तो देखो कोई भी चेंज नहीं, सेम सेम प्रॉपर्टी ये काम कर रही है, राइट। तो ये हमारा हो गया शॉर्टकट। अगर हमें किसी एक साइड में पर्टिकुलर देना है तो ये प्रॉपर्टीज यूज कर सकते हैं, और अगर चारों तरफ इस तरीके से देना है तो हम मार्जिन सिर्फ यहाँ पे लिख करके चारों प्रॉपर्टीज इस तरीके से दे सकते हैं। तो आई होप ये प्रॉपर्टी आपको मार्जिन समझ में आई होगी। ओके, अब मान लो कि अगर हमें चारों तरफ सेम स्पेस देना है, मतलब 50 पिक्सल का चारों तरफ देना है, तो हम क्या चारों तरफ 50 पिक्सल 50 पिक्सल लिखेंगे? नहीं, तब हम क्या करेंगे, सिर्फ सिंगल वैल्यू यहाँ पे प्रोवाइड करेंगे। जैसे ये मैंने सिंगल दे दिया मार्जिन 50 पिक्सल, ठीक है। और अब यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे तो देखो चारों तरफ यहाँ पे 50 पिक्सल आ जाएगी। अब यहाँ पे चलते हैं, देखो 50 पिक्सल, इधर भी राइट में 50 पिक्सल, बॉटम में 50 पिक्सल और यहाँ पे 50 पिक्सल, राइट। तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे मार्जिन को दे सकते हैं। अब देखो एक प्रॉपर्टी और होती है यहाँ पे मार्जिन ऑटो। अब यहाँ पे अगर मार्जिन ऑटो दे देते हैं तो देखो तब क्या होगा, ये जो उसकी विड्थ होगी उसके अकॉर्डिंग ये सेंटर में कर देगा उसको डिप को। अगर यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं तो ये देखो ये जो था ये उस डिप को क्या किया उसने, उसके सेंटर में कर दिया। यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं, ये देखो ठीक इस सेंटर में आ चुका है, देख रहे हो। और अगर हमने मान लीजिए इसको, अगर जो हमारा दूसरा बॉक्स है उसको भी अगर करना चाहें बॉक्स टू को, राइट, और यहाँ पे लिखते हैं मार्जिन ऑटो, इसको भी अगर मार्जिन ऑटो कर देते तो ये भी अभी सेंटर में आ जाएगा, ये देखो, देख रहे हो। तो इस तरीके से हमारी ये क्या है कि मार्जिन यूज करते हैं। ओके, अभी क्या करते हैं, यहाँ पे जो मार्जिन है इसको मैं हटा देता हूँ, ये सब अभी कमेंट कर देता हूँ। ओके, ये तो मार्जिन हो गई, ठीक है। अब देखो ये जो बाय डिफ़ॉल्ट मार्जिन यहाँ पे देखो लग रही ब्राउज़र की 8 पिक्सल, तो उसको अगर रिमूव करना है तो हम क्या करते हैं, तो हम करेंगे यहाँ पे ये कि हम जो हमने यूनिवर्सल सेलेक्टर पढ़ा हुआ था, ठीक है, स्टार, और उसको हम यहाँ पे लिखते हैं, उसमें लिखते हैं मार्जिन, मार्जिन और जीरो कर देते हैं। मार्जिन जीरो कर देंगे तो ये जितनी भी, जितने भी बाय डिफ़ॉल्ट मार्जिन लग रही होगी वो सब रिमूव कर देगा। अब यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं तो ये देखो अब यहाँ पे मार्जिन सारी रिमूव हो चुकी है। तो आई होप गाइज यहाँ पे जो मार्जिन की प्रॉपर्टीज थी top left right bottom right और मार्जिन, ये समझ में आई होंगी कि इस तरीके से काम कर रही हैं। अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है गाइज तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। Thank you so much for watching the video. See you in the next video guys, take care.